अब हम स्टार्ट कर रहे हैं प्रैक्टिकल्स, प्रैक्टिकल्स ऑफ Goodwill. ठीक है, Goodwill के लिए क्या मेथड्स हैं, किस मेथड से हम Goodwill निकालेंगे। देखो, methods of valuation of goodwill, average profit, super profit, capitalisation of average और सुपर। सबसे पहले हम समझते हैं एवरेज क्या होता है। एवरेज आप सबको पता है, आपके मार्क्स मिलते हैं, मार्कशीट आती है, मार्क्स को टोटल करते हो, divide by number of subject करते हो तो परसेंटेज आ जाती है इंटू हंड्रेड, है ना। यहाँ पे एवरेज प्रॉफिट वैसा ही है, average profit into number of year purchase. Number of year purchase आपको क्वेश्चन में दिया होगा तो उसके लिए आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, एवरेज प्रॉफिट, जब हम एवरेज प्रॉफिट की बात करते हैं, मान लो मैं तीन साल तक अपना बिजनेस चला, मतलब लास्ट थ्री ईयर के प्रॉफिट अगर मैं काउंट करूं, मान लो पहले ईयर का प्रॉफिट है टेन थाउजेंड, सेकेंड ईयर का twenty five thousand, third year का मान लो ट्वेंटी थाउजेंड। ठीक है, तो हम क्या करेंगे अभी, अभी हम एक और ले लेते हैं, फोर्थ ईयर ले लेते हैं ताकि डिविजिबल बाय फोर हो जाए। ठीक है, so it will be, let it be eleven thousand. चलो देखते हैं कितना डिविजिबल है कितना नहीं है। ठीक है, सो हम क्या कर रहे हैं, कैलकुलेट कर लेते हैं, अगर पॉइंट में आए तो भी चलता है। सो ये फोर हुआ हमारा, फोर ईयर है। हम क्या करेंगे, इन सबको प्लस कर देंगे। प्लस करने के बाद कितना आ रहा है हमारा, four six, sixty six thousand आ रहा है। सिक्सटी सिक्स डिवाइडेड बाय फोर करेंगे, ठीक है, sixty six divided by four into the number of year purchase, मतलब ये नॉर्मल एवरेज हुआ, नॉर्मल है, इसको आप मल्टीप्लाई करके निकाल सकते हो। क्या किया, चार साल का जो भी प्रॉफिट, अगर लॉस हो तो वो माइनस करोगे, ध्यान रखना है, लॉस हो तो माइनस करोगे, प्रॉफिट है तो सबको प्लस करोगे, सबको प्लस करके एवरेज करना है। एवरेज क्या होता है, नंबर ऑफ ईयर जितने भी हैं आपके, उसको नंबर ऑफ ईयर से डिवाइड कर देना, सारे प्रॉफिट्स को नंबर ऑफ ईयर से डिवाइड कर देना। एंड then आपको क्या करना है, एवरेज निकाला, एवरेज प्रॉफिट और नंबर ऑफ ईयर परचेज कर दिया। लेकिन ये जो प्रॉफिट्स हैं, ये जो हर साल के प्रॉफिट्स हैं, ये नॉर्मल प्रॉफिट्स होने चाहिए। नॉर्मल प्रॉफिट्स मतलब ऐसा, सी ये बहुत ज़रूरी है कैलकुलेशन करना नॉर्मल प्रॉफिट का। अगर जो भी आपको प्रॉफिट या लॉस दिए हैं उसमें कुछ अबनॉर्मल चीज़ें हैं तो हमें उन्हें हटाना पड़ेगा। कैसे हटाएं? प्रॉफिट या लॉस दिया हुआ है उस पर्टिकुलर ईयर का, ऐड कर दो अबनॉर्मल लॉसेस जिसकी वजह से आपका प्रॉफिट कम हुआ है, बट वो कोर बिजनेस एक्टिविटी नहीं थी, ऐसे ही किसी और वजह से हो गया है, फायर हो गया, कोई प्रॉब्लम हो गई, बहुत एक्सीडेंट हो गया, मशीन एकदम से इलेक्ट्रिक शॉक की वजह से ख़त्म हो गई, कुछ भी है इस तरीके के से उसके एक्सपेंसेस आए, तो लॉसेज आपने इस तरीके के कोई भी एक्सपेंसेस डाले हुए हैं, लॉसेस डाले हुए हैं, तो उसे हटाओ, दैट इज अबनॉर्मल। तो अबनॉर्मल लॉसेस को हमें ऐड करना है। Loss on sale of fix asset, fix asset को सेल करने पे आपको लॉस हुआ, ये बिजनेस का एक्टिविटी नहीं है, ये इन्वेस्टिंग है, है ना।
जो आपका फिक्स्ड एसेट्स हैं वो इन्वेस्ट करते हो आप, इन्वेस्टिंग होता है, तो उससे रिलेटेड कोर बिजनेस एक्टिविटी नहीं है, तो इसीलिए उसको भी आप वापस ऐड कर दोगे। Over valuation of opening stock under valuation of closing stock. जब आप, आपको याद है आप ट्रेडिंग अकाउंट बनाते थे, डेबिट साइड पे ओपनिंग स्टॉक, आपका क्रेडिट साइड पे क्लोजिंग स्टॉक लिखते थे ना। अगर आपने ओपनिंग स्टॉक को बढ़ा दिया है तो आपका प्रॉफिट ऑटोमेटिकली क्या होगा, कम हो जाएगा ना, क्योंकि क्रेडिट का टोटल माइनस डेबिट का टोटल तो कम हो जाएगा। अगर आपने ओपनिंग स्टॉक बढ़ा दिया है तो आपका प्रॉफिट कम हो जाएगा, है ना, इसीलिए आप इसको वापस ऐड करोगे, गलती से बढ़ाया। Under valuation of closing stock, again आप क्रेडिट साइड का टोटल करते हो माइनस डेबिट करते हो तो प्रॉफिट होता है, क्रेडिट का ही कम आया, अंडर वैल्यूएट किया आपने क्लोजिंग स्टॉक को, तो इसीलिए प्रॉफिट भी कम आएगा। सो ऑटोमेटिकली आपके प्रॉफिट कम दिखा रहे हो आप, तो इसीलिए उसको वापस ऐड करके प्रॉफिट सही करो। नॉन रिकरिंग एक्सपेंसेस, ऐसे एक्सपेंसेस जो नॉन रिकरिंग है दोबारा नहीं होने वाले हैं, वंस अ वाइल हो रहे हैं, ठीक है, वो कैपिटल नेचर के हैं बेसिकली, सो उनको हम वापस ऐड करेंगे। That is not a normal course of business. Capital expenditure, कोई ऐसा कैपिटल एक्सपेंडिचर आपने गलती से उसे रेवेन्यू एक्सपेंडिचर की तरह ट्रीट कर लिया है, कोई आपने मशीन ली थी लेकिन गलती से प्रॉफिट एंड लॉस में डाल दिया, तो ये मशीन लेने का एक्सपेंस नॉर्मल कोर्स नहीं है, वो कैपिटल है, और आपने मशीन उसको डाल दिया प्रॉफिट एंड लॉस में, इसी वजह से आपका प्रॉफिट कम हो गया होगा, तो आप क्या करोगे, वापस उसको ऐड करोगे, ठीक है। सो ये सारी चीज़ें हैं जो आपके नॉर्मल प्रॉफिट को नॉर्मल बनाती हैं, आप नॉर्मल चीज़ें उसमें से निकालती हैं। सेम लेस रिवर्स, रिवर्स कैसे, अब नॉर्मल लॉसेज ऐड किए हैं तो अब नॉर्मल गेन लेस करोगे। Loss on sale of fix asset आपने ऐड किया है तो gain on sale of fix asset आपका लेस हो जाएगा नीचे reverse. Over valuation of opening stock, under valuation of opening stock, under valuation of closing stock, over valuation of closing stock, उल्टा जाना है, सब उल्टा। नॉन रिकरिंग एक्सपेंसेस है वहां नॉन रिकरिंग इनकम हो जाएंगी, कुछ ऐसी इनकम जो हमारी बार बार नहीं आती है। Capital expenses charge as a revenue, revenue as a charge capital, उल्टा। तो सब चीज़ों का रिवर्स होगा, वो आपका लेस हो जाएगा, वो क्योंकि प्रॉफिट को बढ़ा रहा है, तो प्रॉफिट को बढ़ा रहा है उसको कम करना है, ठीक है। ये प्रॉफिट को कम करके गए, बट ये मेरे नॉर्मल कोर्स बिजनेस के एक्टिविटीज़ के एक्सपेंसेस नहीं थे, इसीलिए हमने उसको वापस ऐड किया, प्रॉफिट को वापस लाया। सेम वे अगेन बता रही हूँ कि अगर आप इसका उल्टा करते हो तो वो आपके प्रॉफिट्स को कम करके जा रहा है, नहीं बढ़ा कर जा रहा है, ध्यान रखना। इनकम, कोई भी ऐसी इनकम आई तो वो बढ़ा के जा रही है, तो इसलिए आप उसको रिवर्स करके लेस करोगे। अब हम सम करते हैं एवरेज प्रॉफिट से रिलेटेड, उसमें आप अबनॉर्मल लॉसेस भी देखोगे, कुछ एक चीज़ें चेंजेस भी देखोगे, then you will get to know कि आपका Goodwill कैसे निकलता है। अब हम स्टार्ट कर रहे हैं practical questions. Average profit method के Goodwill निकालनी है, Goodwill का वैल्यूएशन करना है। अभी हमने सीखा था कि एवरेज प्रॉफिट से Goodwill का वैल्यूएशन कैसे करते हैं, सीखा था ना हमने कि अब नॉर्मल अगर गेन है उस प्रॉफिट, जो पहले तो हमें नॉर्मल प्रॉफिट पे पहुंचना पड़ेगा। नॉर्मल प्रॉफिट पे पहुंचने के लिए हर प्रॉफिट को एक नॉर्मल स्टेबलाइज करना है। अगर अब नॉर्मल गेन उसमें एडेड है तो हटा देंगे, अब नॉर्मल लॉस हमने चार्ज किया है तो वापस ले लेंगे, नॉन ऑपरेटिंग इनकम कुछ आई है तो उसे वापस हटा देंगे क्योंकि वो हमारी इनकम नहीं है, बिजनेस से रिलेटेड नहीं है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम नॉर्मल प्रॉफिट्स निकालेंगे। हमें क्या निकालना है? हमें निकालना है एवरेज प्रॉफिट, और एवरेज के लिए सारे प्रॉफिट्स पूरे तो सही होने चाहिए ना। सी 2015 के अंदर हमारा प्रॉफिट एक्चुअली में 2 लाख, बट इस 2 लाख के अंदर एक अबनॉर्मल गेन है 20,000 का, तो उसे हम हटा देंगे। हमारा नॉर्मल प्रॉफिट होगा 1,80,000। ठीक है, इस तरीके से हम नॉर्मल प्रॉफिट पे पहुंचेंगे। अगर ना दिया हो तो, डायरेक्टली दिया है तो कोई बात नहीं, वो तो बहुत बढ़िया है। एवरेज निकाल के into number of year purchase करके Goodwill आ जाएगी। ठीक है, पहले हम इसको नॉर्मल पे जाते हैं। 2016 सी कितना है, 2,20,000 का प्रॉफिट है। उसमें आफ्टर चार्जिंग अबनॉर्मल लॉसेस, मतलब इसमें से ये एक्स्ट्रा निकल गया है, ये निकलना नहीं चाहिए था, अबनॉर्मल लॉस है, तो उसे हम वापस ऐड कर देंगे 40,000। सी 40,000 को ऐड करेंगे तो 2,60,000। Then we have next one 2017, 2017, see how much, 1,70,000। अब इसमें इनकम है एडेड, मतलब जो प्रॉफिट को बढ़ा कर गई है तो हमें उसे हटाना है। सो माइनस टेन थाउजेंड, तो माइनस किया तो हम नॉर्मल प्रॉफिट्स पे आ रहे हैं, तो ये क्या है 1,60,000। चलिए ऐड कर दीजिए, 1 2 3 4, this is 6 and 6 12, 12 plus 8 22 6, तो ये आ गया हमारा 6 लाख। एवरेज कैसे निकालते हैं? Always remember how to calculate average. Average हम कैलकुलेट करते हैं, see average profits is equal to sum of all, जितने भी पिछले साल के 3 साल का निकालना है। See average normal profit of last 3 years, तभी हमने लास्ट 3 ईयर का ही प्रॉफिट दिया। कितनी बार क्या करते हैं, लास्ट 3 ईयर बोल देते हैं, 4 साल का प्रॉफिट दे देते हैं, तो आपको लास्ट के ही 3 ईयर का लेना है। चलो एवरेज करें, 6 लाख डिवाइडेड बाय 3, क्योंकि 3 साल का है तो आ गया 2 लाख। ये हमारा एवरेज प्रॉफिट आ गया है। अब Goodwill कैसे निकालेंगे, how to calculate goodwill. See goodwill का फॉर्मूला क्या था, goodwill is equal to average profit जो हमने निकाला अभी into number of year purchase. अब ये मैंने आपको बोला था कि ये पार्ट आपका क्वेश्चन के अंदर दिया होगा, सीधा question, goodwill will be valued at two year purchase. Two year purchase लिखा हुआ है ना, तो मतलब दो साल तो दिया हुआ है क्वेश्चन के अंदर, तो हमारे लिए तो बहुत easy. Two lakh is the average into number of year is two, तो हमारी Goodwill कितनी आ गई, फोर लाख। इजी है ना? See average profit is very easy. क्या किया, जो भी अबनॉर्मल लॉस या अबनॉर्मल गेन था उसका सारा एडजस्टमेंट किया, फिर टोटल सम पे आए, टोटल से एवरेज निकाला, average into number of year purchase goodwill. इस Goodwill को हम यूज़ करेंगे जब कोई पार्टनर जाएगा, जब कोई पार्टनर आएगा, जब हमारी प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो चेंज हो जाएगी। तो Goodwill कैसे वैल्यूएट करते हैं वो समझना है, फिर हम उसको कैसे यूज़ करेंगे वो नेक्स्ट में, नेक्स्ट वाले Chapter में, नेक्स्ट वाले टॉपिक में समझेंगे।